Retail versus HNI IPO application, दोनों में क्या फ़र्क है, क्या इनकी जो है इन्वेस्टमेंट रेंज है, किस तरह से डिसाइड होता है कि आप Retail में जा रहे हैं या HNI में जा रहे हैं। HNI में भी एक्चुअली आजकल दो कैटेगरीज हो गई हैं और जो अलॉटमेंट प्रोसेस है वो आपको कहाँ फेवर करता है। जैसे पुराने समय में Retail में लॉटरी बेस अलॉटमेंट होता था, लेकिन HNI में जो है वो परसेंटेज बेस अलॉटमेंट होता था, लेकिन अब वो चेंज हो चुका है, अभी वैसा नहीं है। तो क्या प्रोसेस है पूरा, ये आज इस वीडियो में हम समझेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि IPO में इन्वेस्टमेंट के लिए Retail किसको माना जाता है और HNI किसको माना जाता है। तो ये क्लासिफिकेशन आप कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं उस पे डिपेंडेंट होता है। तो यदि आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट दो लाख रुपए या उससे कम है तो आप एक Retail इन्वेस्टर माने जाते हैं। ये आ, और किसी IPO से लेना देना नहीं हो सकता है कि पिछले IPO में आपने as a HNI apply किया हो, इस IPO में अगर आप दो लाख से कम पैसा लगा रहे हैं तो आप Retail इन्वेस्टर कहलाएंगे। ये पहली बात। दो लाख से ऊपर यदि आप पैसा लगा रहे हैं तो आप HNI कहलाते हैं। और HNI में भी दो कैटेगरी है, एक small HNI, small HNI यानी दो लाख से लेकर दस लाख तक अगर आप पैसा लगाते हैं तो आप स्मॉल HNI हैं। क्या फ़ायदा है स्मॉल और बिग HNI का, वो भी मैं बात करूंगा। लेकिन दो से दस तक अगर आप पैसा लगाते हैं तो आप स्मॉल HNI हैं, और दस लाख से ज़्यादा अगर आप पैसा लगाते हैं तो आप बिग या लार्ज HNI हैं। अब हम बात करते हैं कि आपको किस तरीके से पैसा लगाना चाहिए और क्या आपको Retail में जाना चाहिए या आपको HNI में जाना चाहिए। HNI में भी स्मॉल HNI और लार्ज HNI में क्या बेनिफिट है वो हम समझते हैं, और इसको हम थोड़ा सा पुराने ओल्ड सिस्टम से हम जो है वो कंपेयर करेंगे, स्पेशली HNI में। हाँ, हमारे Retail में ओल्ड सिस्टम और न्यू सिस्टम सेम ही है। हम लोग दो लाख से कम पैसा एज ए Retail इन्वेस्ट करते हैं। हम जितना पैसा हम IPO में लगाते हैं उतना पैसा हमारे अकाउंट में या यूपीआई ऐप के थ्रू अकाउंट में उतना पैसा ब्लॉक होता है, और अगर हमको जितने शेयर मिलते हैं, हैं उसका पैसा कट के बाकी पैसा बाद में अनब्लॉक होके और हमारे अकाउंट में वापस आ जाता है। तो ये IPO का Retail का प्रोसेस है। HNI में पहले ऐसा नहीं होता था। HNI में जो है वो आपका पैसा ब्लॉक नहीं होता था। तो अगर आपके अकाउंट में एक स्पेसिफिक अमाउंट पैसा पड़ा है तो आप कितना भी अमाउंट जो है वो आप IPO में लगाते थे, आपका पैसा ब्लॉक नहीं होता था। तो इसलिए उसमें लोग दो सौ गुना तीन सौ गुना अमाउंट भी डाल देते थे। अगर देखते थे कि बहुत ज़्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन हो रहा है तो बड़ा बड़ा अमाउंट डाल देते थे कि भाई मिलेगा कुछ परसेंटेज में, क्योंकि उस समय जो है वो परसेंटेज के बेसिस पे अलॉटमेंट होता था। तो जैसे किसी ने जो है वो एक करोड़ लगा दिया, लेकिन मान लो कि ओवर सब्सक्रिप्शन टेन टाइम्स हुआ है तो आपको दस लाख के मिल जाएंगे। जब आप लगाना एक्चुअली दस लाख ही चाहते थे, लेकिन ब्लॉक अमाउंट होता नहीं था, तो आप एक करोड़ लगाते थे, दस परसेंट मिलेगा तो दस लाख ऐसा मिल जाता था HNI में। लेकिन अब ऐसा नहीं होता है।
अब जैसा कि Retail में होता है वैसे ही अगर आप स्मॉल HNI हैं तो आप दो से दस लाख और बड़े HNI हैं तो दस लाख से ज़्यादा आप लगाते हैं। अब अलॉटमेंट किस तरह से होता है? यदि आप Retail इन्वेस्टमेंट हैं तो आप कितने लॉट आप लगा रहे हैं, जैसे थोड़ा सा हम यहाँ अपनी स्क्रीन पे आके समझते हैं। यदि आप Retail इन्वेस्टर हैं, देखिए जैसे ये यहाँ पे मेरे पुराने इन्वेस्टमेंट हैं कुछ, जैसे अभी ये तीन में मैंने अप्लाई किया हुआ है, तो इसमें अगर मैं ऐसे क्लिक करूँ तो I E M L में आप देखेंगे कि एक लॉट जो है वो एक हज़ार शेयर का है और मैंने एक लॉट इसमें लगाया हुआ है एक सौ बत्तीस के प्राइस पे, यानी एक लाख बत्तीस हज़ार। तो ये मेरी एप्लीकेशन जो है वो Retail में गई है। क्यों Retail में गई है? क्योंकि ये अमाउंट एक लाख बत्तीस हज़ार है, यानी दो लाख से कम है। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात, अगर इस शेयर में जो कि I E M L है, इंडियन इमल्सीफायर्स लिमिटेड, तो यदि इसमें ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो मैटर नहीं करता है कि आप एक लॉट अप्लाई करें या दो लॉट अप्लाई करें या तीन लॉट अप्लाई करें या दस लॉट अप्लाई करें। अगर आप Retail में हैं तो आपको एक लॉट ही पर पर्सन के हिसाब से जो है अलॉटमेंट मिलेगा। अगर ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया है तो आपका एक लॉट ही माना जाएगा और वो एक लॉट भी लॉटरी बेसिस पे आपको मिलेगा। तो अगर आप Retail में हैं और ओवर सब्सक्रिप्शन हो रहा है तो नॉर्मली आप एक ही लॉट पे अप्लाई करें, क्योंकि ये देखिए अगर मैं दो लॉट यहाँ पे करता हूँ तो ये अमाउंट जो है वो बढ़ जाता है, दो से ऊपर चला जाता है, तो ये यहाँ पे ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, बात नंबर एक, ठीक है। अब इसी तरह से अगर हम दूसरे इसमें जाएं, ये देखिए ये, ये मेरा एक दूसरा एप्लीकेशन है, यहाँ पे लॉट साइज़ 600 था, लेकिन मैंने तीन लॉट में अप्लाई किया है और मैंने चार लाख तेईस हज़ार का यहाँ पे मैंने अमाउंट डाला है। मैं चाहता तो इसे एक लॉट में जो है वो एक इकतालीस में रखता या दो लॉट में जो है वो दो लाख बयासी हज़ार में मैं एंटर होता। अब इसमें देखिए, इसमें मेरा एप्लीकेशन जो गया है वो as a small HNI गया है। स्मॉल HNI में चाहे आप, अब जैसे इस केस में मिनिमम जो है वो दो लॉट है, यानी दो लाख से ऊपर जो है अगर आप एक लगाएंगे तो यहाँ पे 141 होगा, आप Retail बन जाएंगे। दो लगाएंगे तो आप जो है वो दो लाख से ऊपर चले जाएंगे, लेकिन दस से नीचे है तो स्मॉल HNI हो जाएंगे। या आप इसमें अमाउंट बढ़ा के मान लीजिए ग्यारह लाख कर देते हैं तो आप लार्ज HNI में चलेगा। लेकिन यूपीआई के थ्रू जो है Zerodha वगैरह पाँच लाख से ऊपर लगाना अलाउ नहीं करता है, शायद यूपीआई की लिमिट है या जो भी कारण है। तो यहाँ पे हमको क्या करना चाहिए वो मैं समझाना चाह रहा हूँ। तो अगर आप Retail से HNI में जाना चाहते हैं तो जैसे ये मैंने दो लॉट लगाया तो मेरा 282 यानी दो लाख से ऊपर चला गया, तो मैं स्मॉल HNI में मेरा एप्लीकेशन जाएगा। तो यदि स्मॉल HNI में भी ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ तो सारे स्मॉल HNI का एप्लीकेशन कितना माना जाएगा, जो स्मॉलेस्ट लॉट साइज है दो लाख से ऊपर। तो यहाँ पे स्मॉलेस्ट लॉट साइज दो लाख से ऊपर है यानी बारह सौ। अब इससे मैं नीचे जाता हूँ तो ये HNI में नहीं रहा है, तो बारह सौ का लॉट साइज जो है, चाहे आपने फिर बारह सौ लगाए हों, चौबीस सौ लगाए हों, चाहे बारह हज़ार लगाए हों, चाहे बारह लाख लगाए हों, अगर आप स्मॉल HNI में आते हैं और ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ है उसमें तो आपका जो जो एप्लीकेशन है वो दो लाख के आसपास जो सबसे पहला जो लॉट साइज़ है उतना सबका माना जाएगा और फिर जो है वो लॉटरी बेसिस पे आपको इसका अलॉटमेंट मिलेगा। That is thing number second. अब इसी तरह से अगर आप HNI category में चले जाते हैं, हैं यानी आप 10 लाख से ऊपर एप्लीकेशन करते हैं, तो फिर चाहे आप 11 लाख करें, चाहे 20 लाख करें, चाहे 1 करोड़ करें, चाहे 100 करोड़ करें, अगर ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया तो पहले क्या होता था कि अगर किसी को 1 करोड़ लगाना है तो 100 करोड़ की एप्लीकेशन जो है डाल देते थे कि भाई अगर ओवर सब्सक्रिप्शन 100 टाइम्स हुआ तो 1 करोड़ मिल जाएगा। लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि अब HNI में भी आपका पैसा ब्लॉक होता है। पहले HNI में पैसा ब्लॉक नहीं होता था, अब HNI में भी पैसा ब्लॉक होता है, तो इसलिए अब HNI बहुत एग्रेसिव जो है वो 100 टाइम्स वगैरह जो है वो नहीं लगा पाते हैं, क्योंकि उनके अकाउंट में उतना पैसा होना चाहिए और वो उतना अमाउंट ब्लॉक होता है। तो अगर लार्ज HNI या बिग HNI में भी ओवर सब्सक्रिप्शन होता है तो वहाँ पे भी जो है 10 लाख के जस्ट ऊपर जो लॉट साइज़ है, यानी कि आप ऐसा मान लीजिए कि सबको 10-10 लाख रुपए का ही अलॉटमेंट मिलेगा है, और जितने लोगों ने एप्लीकेशन किया है उसके हिसाब से उनको जो है अलॉटमेंट मिलेगा। अगर उसमें पूरा नहीं भरता है तो फिर एक 10-10 लाख का और अलॉटमेंट होगा। तो इस तरीके से जो है वो अलॉटमेंट अभी Retail, स्मॉल HNI और बिग HNI सबके लिए ऑलमोस्ट सिमिलर हो गया है। सिर्फ बात जो बची है वो है कि आप दो लाख से कम लगा रहे हैं तो Retail category में आते हैं। Retail category का अपना एक अलग से कोटा होता है, HNI category का अलग से एक कोटा होता है। और HNI category में जो कोटा होता है उसमें से वन थर्ड जो है वो स्मॉल HNIs के लिए कोटा होता है और टू थर्ड जो है वो बिग HNIs के लिए कोटा होता है। ओवर सब्सक्रिप्शन के टाइम पे अगर आपका Retail में ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया है सारा, तो आपको एक ही लॉट माना जाएगा, चाहे आपने एक लॉट अप्लाई किया हो चाहे दस लॉट अप्लाई किया हो। सेम स्मॉल HNI में अगर आपका ओवर सब्सक्रिप्शन हुआ है तो आपका एप्लीकेशन अप्रॉक्सीमेटली दो लाख रुपए का ही माना जाएगा, चाहे आपने जो है वो नौ लाख रुपए लगाए हों। लार्ज HNI में अगर ओवर सब्सक्रिप्शन हो जाता है तो आपका लॉट जो है वो दस लाख के आसपास का ही माना जाएगा, चाहे आपने दस करोड़ लगाए हों। तो ओवर सब्सक्रिप्शन के हिसाब से डिसाइड होता है कि आपको कितने शेयर मिलेंगे और उन सब पे जो है वो ब्लॉकेज होता है अभी, इसलिए तो इससे जो है वो मतलब ये सेबी के नए रूल्स के हिसाब से अब क्या होता है कि राइट अमाउंट ऑफ जो है करेक्टनेस आपको मिलती है कि भाई इसमें कितने लोगों का एक्चुअल इंटरेस्ट है। पहले होता क्या था, किसी को एक करोड़ लगाना होता था, लेकिन लास्ट डे पे देखता है कि भाई ये ऑलरेडी ये इसमें हंड्रेड एक्स जा रहा है, तो वो एक करोड़ की बजाय सौ करोड़ पैसा लगा देते थे और कुछ ब्लॉक करना नहीं पड़ता था उस पैसे को, तो कोई दिक्कत नहीं थी, सौ करोड़ लगाते थे एक करोड़ मिल जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो अभी सेबी ने पूरी, I think ये पिछले एक साल से ये चल रहा है, तो पूरा ये सारा सेटल हो गया है। आप सोच समझ के देखिए, अगर कम पैसा लगाना है तो Retail में इन्वेस्ट कीजिए, दो लाख से थोड़ा ऊपर लगाना है तो आप जो है स्मॉल HNI में लगाइए, दस लाख लगाना है तो लार्ज HNI में लगाइए। लार्ज HNI में दस लाख लगाना सबसे यूजफुल जो है वो माना जाता है, क्योंकि वहाँ पे आपको अगर अलॉटमेंट मिलता है, क्योंकि उसमें बहुत कम लोग होते हैं, जो नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स जो हैं वो कम होते हैं, तो उसमें अगर आप 10 लाख का लगाते हैं तो वेरी हाई चांस कि वो आपको नॉर्मली मिल जाता है। खैर ये सब जो है ये स्पेकुलेशन है। आप जो है वो हमेशा सारे जहां भी आप इन्वेस्ट करना चाहें उसको पूरा अच्छे से स्टडी करें, आपकी कैपेबिलिटी के हिसाब से, आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से ही आप IPO में अप्लाई करें। सो that is it दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो एक थम्स अप दीजिएगा। Thank you very much, have a good day, bye bye.